हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका इस न्यू वीडियो में। इस वीडियो में हम लोग जानेंगे इंडिया वर्सेस साउथ अफ्रीका के मैच के बारे में, जो कि 30 अक्टूबर को होने वाला है। इस वीडियो में हम लोग जानेंगे जब दोनों टीम आमने सामने होती है सबसे अच्छा किस प्लेयर का परफॉर्मेंस रहता है, सबसे अच्छा किसका रिकॉर्ड है, और उसके साथ पिच रिपोर्ट भी जानेंगे। मैं आपको दोनों टीमों का प्लेइंग 11 भी बताऊंगा और मैं आपको लास्ट में टीम लगा के भी दूंगा जिससे आप अच्छा विनिंग कर सकते हैं। और एक ऐसा प्लेयर का नाम बताऊंगा जो कि फ्लॉप होने वाला है, जो कि इंडिया का ही है प्लेयर, शायद आप उसे कैप्टन भी बनाने वाले होंगे, तो आप उसको टीम में भी जगह नहीं दीजिएगा। मैं पहले ही बता दे रहा हूँ, क्योंकि वो जब साउथ अफ्रीका के खिलाफ खेलता है तो बिल्कुल ही नहीं चलता है। और वो प्लेयर कौन सा है, नाम इसका मैं इसी वीडियो में बताऊंगा, तो वीडियो को ज़रा सा भी स्किप मत करिएगा, फुल वॉच करिएगा। तो चलिए शुरू कर लेते हैं वीडियो को बिना किसी देरी की। तो देखिए, ये तीसरा मैच होने वाला है सुपर 12 ग्रुप 2 का, और ये संडे को होगा 30 अक्टूबर को। यहाँ पे 4:30 बजे ये मैच होने वाला है पर्थ स्टेडियम में। बात कर लेते हैं पिच रिपोर्ट के, तो ये आपको देख सकते हैं यहाँ पे बैट्समैन और बॉलर दोनों को मदद मिलने वाला है, दोनों को सपोर्ट मिलेगा, बैट्समैन को भी और बॉलर को भी। यहाँ पे एवरेज स्कोर रहता है 150 का, हाईएस्ट रन है सबसे ज़्यादा लगा है इस ग्राउंड पे 208 रन और सबसे कम लगा है 106 रन। अब बात कर लेते हैं दोनों टीमों का प्लेइंग 11 का। पहले बात कर लेते हैं इंडिया का प्लेइंग 11 का। तो यहाँ पे रोहित शर्मा और केएल राहुल दोनों ओपनर आने वाले हैं, जो कि रोहित शर्मा इस टीम के कैप्टन हैं। और उसके बाद आने वाले हैं विराट कोहली वन डाउन, उसके बाद सूर्य कुमार यादव, हार्दिक पांड्या, दिनेश कार्तिक, अक्षर पटेल, मोहम्मद शमी, अश्विन, बी कुमार और अर्शदीप सिंह। उसके बाद बात कर लेते हैं साउथ अफ्रीका का प्लेइंग 11 का। तो यहाँ पे देख सकते हैं डीकॉक जो कि विकेट कीपर है और टी बाउमा जो कि कैप्टन है, दोनों ओपनर आने वाले हैं। और आर रोसो वन डाउन आने वाले हैं। उसके बाद A Markram, David Miller, T Stubbs, W Parnell, K Maharaja, Nortje, Rabada, Lungi Ngidi. तो ये देख सकते हैं आप दोनों टीमों का यही प्लेइंग 11 होने वाला है। अब बात कर लेते हैं टॉप परफॉर्मेंस। जब ये दोनों आपस में भिड़ती है दोनों टीमों, तो सबसे अच्छा परफॉर्मेंस किसका रहता है उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो अब पहले बात कर लेते हैं इंडिया का बैटिंग का। तो देख सकते हैं केएल राहुल 2 मैच खेले हुए हैं साउथ अफ्रीका के खिलाफ, जिसमें 108 रन मारे हैं। और सूर्य कुमार 3 मैच खेले हैं जिसमें 119 रन मारे हैं। हार्दिक पांड्या 9 मैच में 165 रन, विराट कोहली 12 मैच में 306 रन, दिनेश कार्तिक 11 मैच में 21 रन, रोहित शर्मा 16 मैच में 405 रन। उसके बाद बात कर लेते हैं बॉलिंग का। तो यहाँ पे देख सकते हैं भुवनेश्वर कुमार 10 मैच में 14 विकेट, अश्विन लिए है 9 मैच में 10 विकेट, हर्षल पटेल 7 मैच में 9 विकेट, चहल 6 मैच में 7 विकेट, अक्षर पटेल 10 मैच में 6 विकेट, हार्दिक पांड्या 9 मैच में 5 विकेट, अक्षरदीप सिंह 2 मैच में 5 विकेट। यानी सबसे अच्छा बॉल कराए हुए हैं अक्षरदीप सिंह, तो इसको आप अपने टीम में जरूर लीजिएगा इस बॉलर को। उसके बाद बात कर लेते हैं साउथ अफ्रीका के बैट्समैन के बारे में। तो यहाँ पे देख सकते हैं डीकॉक ने खेला 8 मैच जिसमें 311 रन मारा है और आरएसओ खेले हैं 3 मैच जो कि 100 रन मारे हैं। उसके बाद क्लासेन 6 मैच में 210 रन और डेविड मिलर 16 मैच में 320 रन, ए माकरम खेले हैं 3 मैच जिसमें 58 रन मारे हैं और डब्ल्यू पार्नेल यहाँ पे 10 मैच में 61 रन मारे हुए हैं। और बात कर लेते हैं साउथ अफ्रीका के बॉलर के बारे में, तो यहाँ पे देख सकते हैं के रबाडा 10 मैच में 8 विकेट, के महाराजा 7 मैच में 8 विकेट और डब्ल्यू पार्नेल यहाँ पे 10 मैच में 6 विकेट और ए नॉर्जे 7 मैच में 5 विकेट और शमसी 10 मैच में 5 विकेट और लुंगी एंगिडी 3 मैच में 4 विकेट। अब बात कर लेते हैं लास्ट 5 मैच के बारे में जो कि साउथ अफ्रीका और इंडिया के बीच हुआ है लास्ट 5 मैच, तो किनका परफॉर्मेंस कैसा है वो देख लेते हैं, कौन सा टीम ज़्यादा जीता है और ज़्यादा रन कौन मारा है ये देख लेते हैं। तो देख सकते हैं इंडिया ने मारा है 237 रन 3 विकेट के नुकसान पे, जिसमें साउथ अफ्रीका ने 221 रन ही मार पाया। यहाँ पे इंडिया ने 16 रन से इस मैच को जीत लिया, जिसमें स्पिनर ने भी 2 विकेट और पेसर ने भी 2 विकेट लिया था। उसके बाद देख लेते हैं यहाँ पे साउथ अफ्रीका ने मारा था 106 रन और यहाँ पे इंडिया ने 110 रन मार के जीत लिया था 8 विकेट से, जिसमें पेसर ने लिया था 9 विकेट और स्पिनर ने 1 विकेट। फिर तीसरा मैच में इंडिया ने मारा था 169 रन और साउथ अफ्रीका 87 रन पे ही ऑल आउट हो गया था, जिसमें 82 रन से इंडिया जीत लिया था, जिसमें पेसर ने लिया था 10 विकेट और स्पिनर ने 4 विकेट। उसके बाद चौथा मैच में इंडिया ने मारा था 179 रन और साउथ अफ्रीका 131 रन पे ही ऑल आउट हो गया था, जिसमें 48 रन से इंडिया ने जीत लिया था, जिसमें पेसर ने लिया था 8 विकेट और स्पिनर ने लिया था 6 विकेट। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे 2 मैचों में साउथ अफ्रीका ऑल आउट हो गया है, यानी कि इंडिया का बॉलर भी आप ले लेना है, यहाँ पे ऑल आउट भी कर देती है साउथ अफ्रीका के टीम को। फिर बात कर लेते हैं पांचवा मैच के बारे में, तो पांचवा मैच में भी इंडिया ने ही बैटिंग किया था, पहले 148 रन मारा था और यहाँ पे साउथ अफ्रीका ने इस मैच को 4 विकेट से जीत लिया था 149 रन मारकर, जिसमें पेसर ने लिया था 9 विकेट और स्पिनर ने 2 विकेट। तो आप देख सकते हैं जब दोनों आमने सामने खेलते हैं तो यहाँ पे स्पिनर कम विकेट लेते हैं और पेसर ज़्यादा विकेट लेते हैं। तो आप स्पिनर को थोड़ा कम रखिएगा और फास्टर को ज़्यादा रखिएगा। तो हम लोग पिच रिपोर्ट भी देख लिए, प्लेइंग 11 दोनों टीमों का देख लिए और टॉप परफॉर्मेंस भी देख लिए कि किनका जब आमने सामने रहते हैं सबसे अच्छा परफॉर्मेंस किसका है, और लास्ट 5 मैच का भी स्टेटस देख लिए कि कैसा दोनों टीम के बीच जब मैच हुआ था तो कैसा रिजल्ट हुआ था। अब बात कर लेते हैं टीम की, तो हम टीम चलते हैं Dream11 में और टीम बना लेते हैं और उस प्लेयर का नाम भी बता दूंगा जो फ्लॉप होने वाला है। चलिए चलते हैं अपने Dream11 में। तो देखिए हम आ गए हैं Dream11 में, तो चलिए सिलेक्ट कर लेते हैं प्लेयर को। तो विकेट कीपर में लूंगा मैं सिर्फ डिकॉक को। उसके बाद बैटिंग सेक्शन में आते हैं, बैटिंग सेक्शन में मैं विराट कोहली को और सूर्य कुमार को ले रहा हूँ। और देखिए मैं रोहित शर्मा का बात कर रहा था, यानी कि मैं रोहित शर्मा को नहीं लेने वाला हूँ। ये फ्लॉप क्यों होने वाले हैं इस मैच में इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि साउथ अफ्रीका के तरफ से रबाडा खेल रहा है और रबाडा इनको हमेशा आउट कर देता है, इसलिए हम लोग इसको नहीं लेंगे क्योंकि ये आउट हो जाएंगे रबाडा के बॉल पे। आप लोग अगर चाहिए तो रख सकते हैं, लेकिन मैं आप लोग को सजेस्ट करूंगा कि आप लोग नहीं रखिएगा। उसके बाद साउथ अफ्रीका की तरफ से डेविड मिलर को और इंडिया की तरफ से केएल राहुल को, तो मैं ये बैट्समैन इतना ही लूँगा इधर से।
क्योंकि साउथ अफ्रीका का ज़्यादा बैट्समैन नहीं लूँगा, क्योंकि इसके बाद मैं ऑलराउंडर में हार्दिक पांड्या के लूँगा। उसके बाद बॉलिंग सेक्शन में से लेंगे हम रबाडा को, जो कि रोहित शर्मा को आउट करेंगे, जरूर करेंगे, आप लोग देख लेना, नहीं करेंगे तो बोलना आप लोग। और उसके बाद मोहम्मद शमी को, उसके बाद भुवनेश्वर कुमार को लूँगा, उसके बाद नॉर्जे और एक यहाँ पे अक्षरदीप सिंह को। तो आप देख सकते हैं मैंने सिलेक्शन कर लिया, आपको पूरा दिखा देता हूँ, देख लीजिए यही टीम हमारा होने वाला है। तो चलिए अब सिलेक्ट कर लेते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन। तो देखिए मैं कैप्टन बनाने वाला हूँ विराट कोहली को और वाइस कैप्टन बनाने वाला हूँ अक्षरदीप सिंह को, क्योंकि यहाँ पे विकेट भी गिरने की संभावना ज़्यादा है और विराट कोहली अच्छे खासे फॉर्म में है। देख सकते हैं यही टीम होने वाला है, मेरा कैप्टन है विराट कोहली, वाइस कैप्टन अक्षरदीप सिंह। तो अभी सेम आप कॉपी कर सकते हो, अगर आप चाहें तो इस टीम को सेम कॉपी कर सकते हैं या आप बदल सकते हैं, उसे कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन यही टीम मेरा होने वाला है। तो फाइनल टीम आपको मिल जाएगा लाइनअप के बाद। आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइएगा, वहाँ पे टेलीग्राम चैनल का मैंने लिंक दे दिया, आप जाके ज्वाइन हो जाइएगा। मैं वहाँ पे लाइनअप होने के बाद जो प्लेयर नहीं खेलेगा हम लोग उसको देखकर और टीम बना के आपको वहाँ पर अपडेट कर दूंगा। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, क्योंकि इसी से रिलेटेड मैं वीडियो लाते रहता हूँ। तो चलिए मिलते हैं किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।